दोस्तों, दुनिया भर में कॉम्पैक्ट SUV सेगमेंट तेजी से मशहूर हो रहा है और दक्षिण कोरिया की प्रमुख वाहन निर्माता कंपनी Hyundai ने आखिरकार अपनी सबसे किफायती SUV Hyundai Bayon से पर्दा उठा दिया है। क्या है इस गाड़ी में खास, ये हम आपको आज बताएँगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले एक गुजारिश है आपसे, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ऐसे ही ऑटो न्यूज़ मिस ना करने के लिए Real Auto News के बेल के आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। हाल ही में हमने इस SUV की लीक्ड तस्वीरों को आपको दिखाया था, लेकिन अब इसकी ऑफिशियल तस्वीरों को भी जारी कर दिया गया है। तो आपको हम बता दें कि इस नई SUV बेयॉन का नाम दक्षिण पूर्व फ्रांस के एक शहर बियोने से प्रेरित है। इस SUV को खासकर यूरोपियन मार्केट को ध्यान में रखकर डिजाइन किया गया है। ये कंपनी की तरफ से पेश की जाने वाली एंट्री लेवल SUV होगी। इसके साइज की अगर हम बात करें तो जहाँ तक इस SUV के आकार की बात है, इसकी लंबाई 4180 mm, चौड़ाई 1775 mm और ऊंचाई 1490 mm है। इसमें 2580 mm का व्हील बेस दिया गया है। ये SUV 15 इंच के स्टील व्हील के साथ ही 16 और 17 इंच के अलॉय व्हील के साथ पेश की जाएगी। इस SUV में स्पेस का भी खासा ध्यान रखा गया है। इसमें आपको 411 लीटर का बूट स्पेस दिया जा रहा है। जहाँ तक इसके इंजन क्षमता की बात है तो इस SUV में कंपनी ने उसी इंजन का उपयोग किया है जो आई ट्वेंटी में भी देखने को मिलता है। इस SUV में कंपनी ने एक लीटर की क्षमता का TGDI engine इस्तेमाल किया है, जो कि तकरीबन 100 PS से लेकर 120 PS की पावर जनरेट करता है। ये सिक्स स्पीड मैनुअल और seven speed dual clutch transmission gear box के साथ आता है। इसमें तीन ड्राइविंग मोड्स भी दिए गए हैं, इको, नॉर्मल और स्पोर्ट्स। अब इसके अगर मैं डिजाइन की बात करूँ तो Hyundai Bayon के फ्रंट में कंपनी ने चौड़े ग्रिल के साथ बड़ा एयर इनटेक दिया है। तीन हिस्सों में बटी हुई मेन हेडलाइट में डे टाइम रनिंग लाइट इसके तीन तीन हिस्सों में इसकी मेन हेडलाइट बटी हुई है, जिसमें डे टाइम रनिंग लाइट्स के साथ ही हाई बीम भी दिया गया है। इसमें डीआरएल्स को हुड के नीचे दिया गया है। वहीं arrow shape C pillar SUV के साइड प्रोफाइल को दमदार लुक देते हैं। इसके अलावा एलईडी लाइट्स का इस SUV में बखूबी इस्तेमाल किया गया है, जो कि इसको काफी मॉडर्न लुक दे रहा है। इसके बाकी के फीचर्स की अगर मैं बात करूँ तो Hyundai Bayon को पूरी तरह से एडवांस फीचर्स से लैस किया गया है। इसमें 10.25 इंच का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और 8 इंच का डिस्प्ले ऑडियो सिस्टम भी दिया गया है। इसके अलावा एलईडी एम्बिएंट लाइटिंग SUV के केबिन को आकर्षक बनाते हैं। अन्य फीचर्स के तौर पर इनमें लेन फ्लोइंग असिस्ट यानी कि LFA, Forward collision avoidance assist यानी एफसीए जैसे सेफ्टी फीचर्स भी मिलते हैं। ये SUV तीन अलग अलग इंटीरियर कलर्स के साथ आ रही है, जिसमें ब्लैक, डार्क लाइट ग्रे और डार्क ग्रे शामिल हैं। आपको ये भी बता दूं कि अभी इस SUV को इंडियन मार्केट में लॉन्च किए जाने के बारे में कंपनी की तरफ से कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं साझा की गई है, लेकिन जिस तरह से इंडियन मार्केट में कॉम्पैक्ट SUV सेगमेंट मशहूर हो रहा है, उससे ये उम्मीद लगाई जा रही है कि Hyundai Bayon को यहाँ के बाजार में भी उतारा जा सकता है। रही बात कीमत की, तो इसके बारे में अभी तक कोई खुलासा नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी हम आपको बता दें कि कंपनी इस गाड़ी को दो लाख नब्बे हजार रुपए की शुरुआती कीमत में लॉन्च कर सकती है, जो कि पांच लाख रुपए तक जा सकती है। तो आपको कैसी लग रही है ये गाड़ी, हमें कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही साथ वीडियो अगर पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।